नमस्कार दोस्तों, मैं अंकुर उपाध्याय स्वागत करता हूं आप सभी का आपके अपने YouTube channel share market analysis में। दोस्तों यहाँ पे मैं आप सभी के साथ बात करूंगा कुछ Blue Chip Stocks के बारे में। सबसे पहले तो आपको ये पता होना चाहिए ब्लू चिप होते क्या हैं। देखिए बाजार में ना बहुत तरीके के आपको यूट्यूबर्स जो वीडियो बनाते हैं, बहुत तरीके के फंडामेंटल एनालिसिस जो करते हैं वो ट्रेनर्स, बहुत तरीके के टेक्निकल एक्सपर्ट्स मिल जाएंगे। और मैं जो देख पा रहा हूं वो मैं ये देख रहा हूं भाई टेक्निकली जो काम कर रहा है ना, जो ट्रेड कर रहा है, वो आपको बहुत ज्यादा प्रभावित करता है। क्यों? क्योंकि वो रोज स्क्रीनशॉट लगा रहा है, आज हमारा ये प्रॉफिट, आज हमारा वो प्रॉफिट, लाइव ट्रेड, ये वो कितने दिन का दिखा रहा है वो आपको। ट्रेडिंग का तो रूल ही एक है, या तो 99% फेल है। फिर ये जो ट्रेनर्स हैं, जो ये ट्रेडर्स हैं सॉरी, ये डेली बेस पे वीडियो बना के आपको प्रॉफिट बना के दिखा रहे हैं, that mean they are genius. यानी कि वो जो 1% है वो यही है। तो ये तो कॉमन सेंस लगाना चाहिए आपको, ठीक है। ये मैंने क्यों बताया, क्योंकि ना बहुत सारी पब्लिक ना इनके साथ इन्फ्लुएंस होके अपना पैसा कंटिन्यू देती जा रही है, देती जा रही है। देखिए आप हर एक बंदे से सिर्फ सीखने की कोशिश करो, चाहे मैं हूं, कोई और हो, कोई और हो, ए टू जेड कोई भी हो, आप ना कॉल्स टिप्स मतलब कि आप ना जानने के पीछे वजह रखो, जानने की कोशिश करो, समझने की कोशिश करो और अप्लाई करने की कोशिश करो। अब मैं आता हूं Blue Chip Stocks पे। ये Blue Chip Stocks होते क्या है? Blue Chip Stocks का डायरेक्ट और सीधा सा मतलब ये होता है कि ये आपके रिस्क को कवर करते हैं, ये आपको जो रिटर्न्स देते हैं वो एक सफिशिएंट यानी कि एक ऐसे होते हैं जो आपको बैंक से, इन्फ्लेशन से आपके पैसे को ग्रोथ करेंगे, लंबे समय में बड़ा बनाएंगे। ऐसा नहीं हो सकता आपने आज खरीदा एक साल में हो गया मल्टी बैगर, ये बहुत रेयर केस है, ये हो ही नहीं सकता इनफैक्ट, इन केस, ठीक है। इनफैक्ट तो यहां पे क्या होता है, यहां पे सिंपल सा आपका एक ही लॉजिक होना चाहिए कि मेरे पास जो स्टॉक्स हैं ये मुझे लॉन्ग टर्म में बड़ा पैसा बना के देंगे, और यहां पे मार्केट उठापटक करती है, क्रैश होती है, रिसेशन आता है, तो मेरी पोर्टफोलियो उतनी ज्यादा प्रॉब्लम में नहीं आएगी और मेरा भरोसा भी है इन स्टॉक्स पे। तो आज मैं आप सभी के साथ ऐसे ही कुछ स्टॉक शेयर करता हूं। बहुत लंबी लिस्ट भी हो सकती है, हो सकता है शॉर्ट में ही खत्म कर दूं, वो मेरे ऊपर डिपेंड करता है मेरे दिमाग में कितने नाम आते जाते हैं, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला स्टॉक यहां पे जो मैं आप सभी के साथ रिकमेंड करूंगा वो होगा Blue Chip Stocks में आईसीआईसीआई बैंक, ठीक है जी। मैं फिर से बता रहा हूं, ये कोई रिकमेंडेशन नहीं है, ये क्या है, ये केवल आपकी जनरल नॉलेज के लिए वीडियो है, जहां पे आपको पता चले कि भाई ये Blue Chip Stocks हैं, ये आपको गिरते बाजार में सपोर्ट करेंगे, अच्छे मार्केट में ऊपर आएंगे, कंसिस्टेंटली, कंसिस्टेंटली कहीं ना कहीं 20, 50 टू 20% के रिटर्न्स आपको पर ईयर के हिसाब से कंपाउंड करते रहेंगे, तो आपका बड़ा पैसा बन जाएगा अगले 10 साल 15 साल में, ठीक है। अगला स्टॉक मेरी तरफ से बैंकिंग से ही जो है वो कोटक महिंद्रा बैंक, ठीक है जी।
ये स्टॉक्स आप अपने रडार पे रखना, हमेशा कभी भी गिरे खरीदते रहो, हर गिरावट खरीदने का मौका समझो। नेक्स्ट थर्ड स्टॉक बैंकिंग से जो है वो है H D F C bank. चलिए जी बहुत बढ़िया, तीन तो मैंने आपको बैंकिंग से ही बता दिए, ठीक है। नेक्स्ट स्टॉक के बारे में बताता हूं। अच्छा एक चीज और, काफी सारे लोग मेरे से पूछते हैं जब मैं शेयर को खरीदता हूं, इन्वेस्ट करने की कोशिश कर रहा हूं, तो मैं उसमें कौन-कौन सी चीजें देखूं जिसके बाद मुझे खरीदना चाहिए। तो यहां दो तरीके के स्टॉक्स होते हैं बाजार में, एक बैंकिंग एंड फाइनेंशियल्स, दूसरे नॉन बैंकिंग। अब यहां पे जैसे अभी मैंने आपको तीन बताए, आईसीआईसीआई, कोटक, एचडीएफसी, क्या इनमें हम क्या देखेंगे? Return on equity, return on capital employ, valuation, ये सब नहीं। हम इनमें क्या देखेंगे, किसका ग्रोथ कितना है, एनपीए, एडवांस ग्रोथ, कासा रेशियो, ठीक है, तो ये सारी चीजें देखेंगे हम इनमें। अभी कैसे देखते हैं, किसका क्या मतलब है, इस पे मैं एक डिटेल्ड वीडियो बनाऊंगा, या फिर हमारी आपको पता है आज ऐप लॉन्च होने वाली है, उस पे आप लोगों के साथ डायरेक्ट एक वन टू वन कन्वर्सेशन करके वीडियो बना देंगे, ठीक है। और आप अगर मेरे साथ जुड़ना चाहते हैं, बातचीत करना चाहते हैं हमसे, अपने सवाल हैं कोई वो पूछना चाहते हैं, तो मेरे टेलीग्राम पे जुड़िए, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेगा, या फिर मेरी ऐप आज आने वाली है, कल मैं उस पर एक लाइव सेशन करने वाला हूं, वहां पे जुड़ जाइए, जैसे आपको ठीक लगे तो आप जुड़ सकते हैं। नेक्स्ट स्टॉक, अब बैंकिंग में तीन ही कवर करते हैं, ठीक है, आगे बढ़ते हैं और कोई कवर करते हैं। अब आ जाता हूं मैं एफएमसीजी से। तो एफएमसीजी में पहला नाम तो भैया एचयूएल का आएगा। देखिए हिंदुस्तान यूनिलीवर मेरे नजर में सबसे दिग्गज और सबसे बेहतरीन एफएमसीजी कंपनी है जो आपको लंबे समय के लिए होल्ड करनी चाहिए। हालांकि ये स्टॉक बहुत ज्यादा पेशेंस टेस्ट करा है आपने, आपका इस स्टॉक ने 1800 2200 के बीच में बहुत घूमा है ये स्टॉक, लेकिन जिसने रोका रखा, आप देखिए दो साल में स्टॉक 2700 2800 हो गया, ठीक है। नेक्स्ट स्टॉक है आपके लिए मेरी नजरों में जो है वो बढ़िया एफएमसीजी से, वो है ब्रिटानिया इंडस्ट्रीज। ब्रिटानिया इंडस्ट्री भी कहीं ना कहीं मुझे लगता है एक शानदार कंपनी है, बिजनेस जो है वो विजिबल है और आपको अच्छा मुनाफा बना के देती रहेगी। अब आते हैं नेक्स्ट जो है सेक्टर, वो है आईटी। आईटी से बात करें तो इन्फोसिस आप ले लीजिए, ब्लू चिप शानदार स्टॉक है। और सेकंड स्टॉक आप रख लीजिए यहीं पे टीसीएस, ये भी शानदार, जब भी गिरे खरीदो, सिंपल से। ब्लू चिप स्टॉक का मतलब ही क्या है, एक क्वालिटी, एक शानदार, एक फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग कंपनी, फंडामेंट मैनेजमेंट शानदार, तो ये आप एक टीसीएस भी रख लीजिए। नेक्स्ट आते हैं एफएमसीजी भी ले सकते हैं, इसे आप एफएमसीजी समझ सकते हैं या फिर आप इसे कंज्यूमर में समझ लीजिए। स्टॉक का नाम है एशियन पेंट्स। भाई ये तो बहुत ही तगड़ा स्टॉक है, मार्केट शेयर इसका हमेशा गेन ही कर रहा है और बहुत सारे लोग कहते हैं भाई ये बिजनेस आ रहा है, ये भी कंपटीशन हो रहा है, जिंदगी भर चलता रहेगा कंपटीशन, मार्केट लीडर है, है और आगे भी अभी तो दिखता है कि रहेगा। अगला स्टॉक बात करें यहाँ पे आप सभी के लिए, तो मैंने आपके लिए एक बैंकिंग कवर कर लिया, आईटी कवर कर लिया, एफएमसीजी कवर कर लिया, ऑटो पे आ जाते हैं। तो ऑटो से जो कहीं ना कहीं आपके लिए एक ब्लू चिप के रूप में काम करता है, वो मेरे हिसाब से एक आपके लिए मारुति काम करता है।
और आइशर को भी ले सकते हैं आप, ठीक है। बाकी ऑटो में ना मिक्स्ड है यार, सारी एक तरीके से ब्लू चिप है। अब ये तो है नहीं कि डूबने वाले हैं कोई या कोई एकदम से रॉकेट हो जाएगा, ऐसा कुछ भी नहीं है। तो आप हीरो हो, मारुति हो, बाकी मेरे हिसाब से मेनली जिसको लेना है वो आइशर मोटर ले सकते हैं आप, या फिर मारुति को रख लीजिए। नेक्स्ट स्टॉक के बारे में और सेक्टर के बारे में बात करें तो फार्मा। फार्मा से मेरी नजर में जो बेस्ट दिखता है, वैसे फार्मा से ना ज्यादा उठाना नहीं चाहिए, बट मैं दो स्टॉक आपको शुरू से रिकमेंड करता हूं फार्मा से, एक सिप्ला, एक एबॉट इंडिया, ठीक है। एक यहां पे मेरी नजरों में मल्टी बैगर और शानदार स्टॉक है, वो है आपके लिए डीवीज लैब। ये भी ब्लू चिप स्टॉक है, शानदार ग्रोथ वाला स्टॉक है, ये हर कैटेगरी में फिट हो जाएगा। इनमें से बहुत सारे ऐसे हैं जो बहुत सारी कैटेगरी में आएंगे, बट मैंने ब्लू चिप में डाले हैं। तो ये तीन स्टॉक आप रडार पे रखें अपने। तो चलिए हमने कौन कौन से कवर कर लिए सेक्टर, बैंकिंग कवर कर लिया, एफएमसीजी कवर कर लिया, आईटी कवर कर लिया, एशियन पेंट ले लिया, एक ऑटो से मारुति और आइशर ले लिया, फार्मा ले लिया। तो मेरे हिसाब से यहीं से आप अपनी पोर्टफोलियो बना सकते हैं लॉन्ग टर्म के लिए और हर गिरावट में एक्यूमुलेट करने के मौके ढूंढते रहें। तो ये मेरी वीडियो होप आपको समझ और पसंद दोनों आई होगी। Thank you so much for watching this video, have a great day.